हेलो गाइस, मैं राजेश भंडारी आप सबका स्वागत करता हूं अपने चैनल electrical adda में। आज मैं आपके लिए जो हम lap winding पढ़ रहे थे, ठीक है, जो इससे पहले वीडियो बनाई थी lap winding पे, ठीक है, आज उस पर हम क्या करेंगे, एक डायग्राम बनाएंगे, ठीक है, winding का डायग्राम बनाएंगे। कौन सी winding, simplex lap winding का एक डायग्राम बनाएंगे, ठीक है। तो उसके लिए हमें जो क्वेश्चन में पहले दिया गया है कि पोल जो हमारे पास वो चार है, नंबर ऑफ कंडक्टर कितने हैं ट्वेंटी फोर है, सेगमेंट कितने हैं बारह है, और नंबर ऑफ स्लॉट कितने हैं बारह, ठीक है। ये तो आप सबको पता होगा कंडक्टर क्या होते हैं, जो चालक में यानी जो हम winding करते हैं जो तार, ठीक है। तो एक कॉइल में कितने कंडक्टर होते हैं, दो, एक ये और एक ये, ठीक है। ये पूरी एक कॉइल है, तो इसमें कितने कंडक्टर हैं, एक ये वाला कंडक्टर, एक वाला, तो दो कंडक्टर, ठीक है। तो टोटल कितने कंडक्टर हैं कि चौबीस कंडक्टर, यानी कॉइल कितनी हो गई बारह। जब बारह कॉइल होंगी तभी तो चौबीस कंडक्टर होंगे, ठीक है, क्योंकि एक कॉइल में दो कंडक्टर होते हैं, ठीक है। तो कॉइल बारह हो गई। सेगमेंट क्या होते हैं, जो कम्यूटेटर जुड़ा होता है, कम्यूटेटर होता है, ठीक है, उनको सेगमेंट बोलते हैं। और स्लॉट, स्लॉट होता है आपका जो आर्मेचर में स्लॉट होते हैं, जहां हम winding को डालते हैं, तार को डालते हैं, ठीक है। तो कितने स्लॉट हैं ये, बारह स्लॉट। तो इसको देख के क्या पता चल रहा है हमारी ये जो winding है वो सिंगल लेयर है या डबल लेयर है। तो ये जो winding है ये आपकी डबल लेयर winding है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें देखो सेगमेंट और स्लॉट और कॉइल तीनों बराबर हैं, कॉइल भी बारह है, ठीक है। तो ये कैसी winding है, डबल लेयर। सिंगल लेयर होती है तो वहाँ कॉइल कितनी हो जाती है, छः कॉइल हो जाती है, हाफ हो जाती है, ठीक है। और डबल लेयर का मतलब क्या होता है, एक स्लॉट में दो winding, ठीक है। तो मैंने ये आपको क्वेश्चन के बारे में पहले समझा दिया थोड़ा बहुत। अगर आपको ये समझ में नहीं आता कि डबल लेयर क्या होता है, सिंगल लेयर क्या होता है, कंडक्टर क्या होता है, तो आप मेरी पिछली वीडियो को देख के समझ सकते हैं। आज हम सिंपल इसमें केवल डायग्राम समझेंगे कि डायग्राम कैसे बनाया जाता है, ठीक है। अब हमें सबसे पहले हमें इसमें निकालना पड़ता है पोल पिच, ठीक है। तो पोल पिच क्या होता है, दो पोलों के बीच की दूरी को बोलते हैं पोल पिच, ठीक है। अगर एन एस दो पोल है तो उनके बीच की दूरी को बोलते हैं पोल पिच। तो पोल पिच के लिए फॉर्मूला होता है number of conductor upon number of pole. तो टोटल नंबर ऑफ कंडक्टर कितने हैं, ट्वेंटी फोर, और पोल कितने हैं, चार। तो चार से छः, चौबीस को काटेंगे तो कितना आएगा, छः। तो पोल पिच कितना आ गया, छः, यानी दो पोलों के बीच में कितने स्लॉट आएंगे, छः स्लॉट आएंगे आपके, ठीक है। इस तरीके से चार, चार पोल है तो चार पोलों के अंदर कितने हो जाएंगे, चौबीस कंडक्टर आपके आ जाएंगे, ठीक है। नहीं, दो पोलों के बीच में छह कंडक्टर आएंगे आपके, ठीक है, स्लॉट नहीं कंडक्टर, ठीक है। तो ऐसे चार कंडक्टर, चार पोल है तो कितने, चौबीस कंडक्टर हो जाएंगे। तो जब हमने पोल पिच निकाल लिया, ठीक है, तो पोल पिच निकालने के बाद हमें दो चीज़ और निकालनी है केवल, बैक पिच और फ्रंट पिच, ठीक है। तो बैक पिच हम, मैंने इससे पहले वाली वीडियो में बताया था कि बैक पिच और फ्रंट पिच हमेशा ऑड नंबर में होना चाहिए, ठीक है। मगर हमारा जो पोल पिच है छः, तो पोल पिच को देख के ही हम क्या करते हैं, बैक पिच और फ्रंट पिच को निकालते हैं, ठीक है। तो छः को, छः के आसपास कौन कौन से ऑड नंबर पड़ते हैं, एक पाँच पड़ता है और एक सात पड़ता है, ठीक है। तो हम प्रोग्रेसिव winding बना रहे हैं, प्रोग्रेसिव यानी आगे की तरफ, तो हम क्या करेंगे, सात वाला नंबर ले लेंगे, ठीक है, इससे सात नंबर ले लेंगे। और फ्रंट पिच कैसे निकालेंगे, अब बैक पिच और फ्रंट पिच में दो का अंतर होता है। अगर हमने बैक पिच सेवन लिया है तो फ्रंट पिच में क्या कर देंगे, उससे दो माइनस कर देंगे, तो कितना आ जाएगा फाइव, क्योंकि दो का डिफरेंस होता है दोनों में, तो आ गया फाइव, ठीक है। तो हमारा बैक पिच सेवन हो गया, फ्रंट पिच फाइव हो गया, ठीक है। अब आगे हम देखते हैं, अब हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए टेबल बनानी पड़ेगी। अभी मैंने बताया था कि हम डबल लेयर winding कर रहे हैं, तो एक स्लॉट में दो winding होगी, ठीक है, एक एक टॉप में होगी, एक बॉटम में, यानी एक ऊपर होगी एक नीचे होगी, ठीक है। तो जैसे मान लो हमने कोई पहले, हमारा पहला कंडक्टर है, ठीक है, तो उसमें अब क्या हो गया, बैक पिच हमारा कितना आ गया, बैक पिच सेवन हो गया, फ्रंट पिच फाइव हो गया। तो क्या है, ये जैसा पहला कंडक्टर ये तो ये जाएगा, तो ये ऊपर होता है बैक पिच ऊपर की साइड, ठीक है, और नीचे की साइड होता है फ्रंट पिच। तो ये बैक पिच कितना जाएगा, वन में हम सेवन को प्लस कर देंगे तो कितना जाएगा एट, तो यानी आठवें कंडक्टर, यानी आठवां कंडक्टर होगा इसका, ठीक है। पहली कॉइल का जो पहला स्लॉट होगा वो जाके कहाँ जाएगा, आठवें कंडक्टर में, ठीक है। इसको अभी हम डायग्राम से समझेंगे। फिर ये आठवां नंबर होगा, ये आएगा बैक में कहाँ, तीसरे नंबर पे, ठीक है। अब जो हमारा बैक पिच हमारा बैक पिच हमारा आठ हुआ है, उसमें आप क्या करेंगे, फ्रंट पिच का माइनस कर देंगे, तो आठ में से पाँच गया तो कितना बचा, तीन, ठीक है। आठ में से पाँच गया तो तीन, तो ये तीन आ गया फ्रंट पिच। तो यानी ये जो गया था पहला एक, ये गया था कितने में, ये गया था आठ में, ठीक है। फिर आठ से वापस आया कितने में, तीन में, ठीक है। फिर ये आगे जाएगा कितने में, फिर तीन में बैक वाला प्लस कर दो, तो यानी तीन प्लस सात यानी दस, ठीक है। जब आगे की तरफ जाएंगे तो सात प्लस करना है, जब पीछे की तरफ आएंगे तो पाँच माइनस करना है, तो ये जाएगा कहाँ, दस में, ठीक है। फिर दस में से फ्रंट पिच माइनस कर देंगे, यानी पाँच माइनस कर देंगे, तो दस में से पाँच गए तो पाँच, तो ये फिर कहाँ आएगा, पाँच में, ठीक है, तो ये आपको दिख रही होगी एक lap winding है और इसके ऊपर एक के ऊपर एक winding भी आ रही है आपकी, ठीक है, और प्रोग्रेसिव है यानी आगे की तरफ चल रही है, पीछे की तरफ नहीं आ रही है, ठीक है। तो इस तरीके से डायग्राम बनेगा। अभी मैं आगे आपको ढंग से इसको समझाऊंगा, ठीक है। अभी हम इसके टेबल बना लेते हैं पहले। तो ये आपको समझ में आ गया होगा, वन में प्लस सेवन करेंगे तो एट होगा, एट में से माइनस फाइव करेंगे तो थ्री आएगा, थ्री में फिर प्लस सेवन करेंगे तो कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा, टेन में से माइनस फाइव करेंगे तो फाइव आ जाएगा, फिर फाइव पे प्लस सेवन करेंगे तो ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व में फिर माइनस फाइव करेंगे तो सेवन आ जाएगा, ठीक है। यानी इधर माइनस फाइव करना है फ्रंट पिच और इधर बैक बैक पिच को ऐड करना है। तो इस तरीके से टेबल बनती रहेगी आपकी, ठीक है। फिर सात में प्लस सात करेंगे तो चौदह, चौदह में से पाँच माइनस करेंगे तो नौ, नौ में प्लस सात करेंगे तो सोलह, सोलह में पाँच माइनस करेंगे तो ग्यारह, ग्यारह में फिर सात प्लस करेंगे तो अट्ठारह, अट्ठारह में माइनस फाइव करेंगे तो तेरह, तेरह में प्लस सात करेंगे तो बीस, बीस में माइनस पाँच करेंगे तो पंद्रह, पंद्रह में फिर प्लस सात करेंगे तो बाईस, बाईस में फिर माइनस पाँच करेंगे तो सत्रह, सत्रह में प्लस सात करेंगे तो चौबीस, चौबीस में माइनस पाँच करेंगे तो उन्नीस, फिर उन्नीस में प्लस सात करेंगे। अभी देखो यहाँ पे चौबीस, चौबीस कंडक्टर हमारे कंप्लीट हो गए, ठीक है। फिर चौबीस में माइनस पाँच करेंगे तो उन्नीस, ठीक है, उन्नीस में प्लस सात करेंगे तो कितना होगा, उन्नीस और सात कितना होता है, छब्बीस, ठीक है, यानी छब्बीस हो गया। मगर हमारे पास छब्बीस कंडक्टर तो है नहीं, हमारे पास चौबीस ही हैं, तो हम इससे चौबीस माइनस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, दो पे, ठीक है। फिर दो में प्लस दो में फिर माइनस पाँच, दो में फिर माइनस पाँच करेंगे, दो में माइनस पाँच तो होगा नहीं, कितने में गया तो छब्बीस में, छब्बीस में से माइनस पाँच करेंगे तो कितना हो जाएगा, इक्कीस, ठीक है, यानी ये इक्कीस होगा। इक्कीस से फिर इक्कीस में प्लस सात करेंगे तो कितना हो जाएगा, अट्ठाईस, अट्ठाईस कंडक्टर तो है नहीं, इसलिए हम इसे चौबीस से माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, चार, ठीक है। तो ये आपकी पूरी एक टेबल बन गई, ठीक है, ये आपकी एक पूरी टेबल बन गई। अब हम इसका डायग्राम डेवलप करते हैं, ठीक है। तो ये डायग्राम मैंने किसी बुक से निकाल रखा है, मैं आपको उसमें आपको इसको समझा दूंगा, ठीक है। तो आपको ये जो टेबल बनाना है आ गया होगा I hope, ठीक है। हमें बैक पिच और फ्रंट पिच पता होना चाहिए बस, और जो पहला कंडक्टर होगा उसमें बैक पिच को प्लस करेंगे, फिर जो उससे नंबर आएगा उसमें फ्रंट पिच को माइनस करेंगे। तो इससे आप इधर की साइड आपको टॉप वाले नंबर आ जाएंगे और इधर वाले बॉटम, यानी हर स्लॉट में जो टॉप वाले कंडक्टर होंगे वही होंगे, एक तीन पाँच सात नौ ये, और बॉटम वाले आठ दस ये होंगे, ठीक है। अब हम इसका डायग्राम देखते हैं। तो ये डायग्राम मैंने इसका निकाल रखा है, ठीक है।
तो आप इसको पहले हम क्या करेंगे, हमारे पास कितने कंडक्टर थे, चौबीस, तो चौबीस कंडक्टर के लाइन खींच देंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, ठीक है। इस तरीके से हमने चौबीस क्या कर दिए, कंडक्टर खींच दिए, ठीक है। अभी हमारे चौबीस कंडक्टर हैं, ठीक है। कंडक्टर कितने हैं, चौबीस। स्लॉट कितने होंगे, बारह, बारह स्लॉट होंगे। देखो ये जो दो कंडक्टर हैं ये एक स्लॉट में होंगे, फिर ये दो एक स्लॉट में, ये दो एक स्लॉट में, एक स्लॉट में, तो टोटल कितने हो जाएंगे, बारह हो जाएंगे आपके, ठीक है। और नीचे ये बारह सेगमेंट है, ठीक है। अब देखते हैं ये जो पहला कंडक्टर है हमारा, पहला जा रहा था एक से आठ, ठीक है। तो एक से जाएगा कहाँ, आठ में, ठीक है। एक में प्लस सात करा तो आठ में जाएगा, आठ में, ठीक है। आठ से जाएगा कहाँ, फिर आठ से माइनस पाँच कर दो तो तीन, तो ये जाएगा तीन में, ठीक है। फिर तीन में प्लस सात करेंगे तो कहाँ जाएगा, दस, ठीक है, दस। एक मिनट पहले इसकी नंबरिंग देख लेता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः, ये सात है, गलत हो रखा है, सात आठ नौ दस, ये वाला ग्यारह है, ये वाला बारह है, ये तेरह है, ये चौदह है, ये पंद्रह है, ये सोलह है, ये सत्रह है, अठारह, ये नंबर एक पीछे जा रहा है, ठीक है इसमें, ठीक है। अब हम इसका क्या करते हैं, जो डायग्राम है वो डेवलप करते हैं, ठीक है। Simplex lap winding, एक मिनट, ठीक है। ये क्या एक simplex lap winding है जिसमें हमारे चौबीस कंडक्टर थे, बारह सेगमेंट, चार पोल और बारह स्लॉट, ठीक है। तो सबसे पहले हम बारह चौबीस कंडक्टर खींचते हैं, तो चौबीस कंडक्टर कंडक्टर खींचते हैं, एक दो तीन चार छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ है, इसकी जो नंबरिंग होगी, ठीक है, थोड़ी गलत हो रही है। जैसे पहला एक है, दूसरा दो है, फिर तीन है, फिर ये चार है, पाँच है, छः है, ये नौ की जगह सात होगा, ठीक है। फिर आठ है, फिर ये नौ है, फिर ये दस है, फिर ये ग्यारह है, नौ, दस, ग्यारह, ठीक है। तो ग्यारह जो होगा वो आगे की तरफ लिखा है, ठीक है, और ये बारह, इसका ये मतलब ऐसा ही है, ठीक है। नौ तो ये है, दस ये हो गया, ये नौ हो गया, ये दस हो गया, दस के आगे ये दस मतलब आगे लिखा है, ग्यारह ये, बारह ये, तेरह ये, चौदह, ठीक है, इस तरीके से है। तो जो हमारा जो टेबल बनी थी वो पहले था वन, फिर उसमें प्लस सेवन गए तो कहाँ जा रहा था वो आठ में, ठीक है। तो ये पहला है, ये कहाँ जाएगा आठ में, तो आठ कौन सा है, ये वाला, ये आठ है, ठीक है। आठ में से फिर माइनस फाइव करेंगे तो कितना आएगा थ्री, तो कहाँ जाएगा ये थ्री में। जो हमारी टेबल बनी थी उसी के हिसाब से मैं बना रहा हूँ, ठीक है। तो आप इस टेबल को देख लेना। आठ से कहाँ आ रहा था तीन में, ठीक है, तीन में आ गया। फिर तीन में प्लस सात करेंगे तो कितना जाएगा दस, तो ये जाएगा दस में, तो दस आपका ये वाला है, ठीक है। फिर दस में से माइनस पाँच करेंगे तो कितना आएगा, हाँ दस में से माइनस पाँच करेंगे तो पाँच, ठीक है, तो ये जाएगा पाँच में, ठीक है। फिर पाँच में सात प्लस करेंगे तो कहाँ जाएगा, पाँच प्लस सात कितना होता है बारह, तो ये जाएगा बारह में। दस हो गया, तो ये हो गया आपका बारह, ठीक है, ये वाला आपका बारह हो गया, ठीक है। ये जो मैंने खींचा है बारह, उसके आगे बारह लिखा है, तो ये फिर बारह में से फिर माइनस पाँच करेंगे तो, तो कितना हो जाएगा, बारह में से माइनस पाँच करेंगे तो सात हो जाएगा आपका, ठीक है। तो ये जाएगा कहाँ, सात में। तो इस तरीके से आप इसको आगे बढ़ाते रहेंगे, ठीक है। फिर सात में प्लस पाँच प्लस सात करेंगे तो चौदह, चौदह में चले जाएगा ये ऐसे आगे, ठीक है, ये चौदह हो गया। फिर चौदह में से माइनस पाँच करेंगे तो कितना बचा नौ, तो ये चला जाएगा नौ में। फिर नौ में प्लस सात करेंगे तो कहाँ चले जाएगा सोलह में, सोलह में। फिर सोलह में फिर माइनस पाँच करेंगे तो कहाँ चला जाएगा ग्यारह में, ग्यारह में चला गया। फिर ग्यारह में प्लस सात करेंगे तो कितना चल जाएगा अट्ठारह में, फिर अट्ठारह में से पाँच माइनस करेंगे तो कहाँ चला जाएगा, तेरह में, ठीक है। फिर तेरह में प्लस सात करेंगे तो कहाँ चला जाएगा, बीस में, तो ये चला गया बीस। फिर बीस में से पाँच माइनस करेंगे तो कहाँ चला जाएगा, पंद्रह में। फिर पंद्रह में सात प्लस करेंगे तो कहाँ चला जाएगा, बाईस में। फिर बाईस में से पाँच माइनस करेंगे तो कहाँ आएगा, सत्रह में, ठीक है। बाईस में से पाँच माइनस किया तो सत्रह, सत्रह में सात प्लस किया तो सत्रह प्लस सात चौबीस, ठीक है, चौबीस में चला जाएगा। फिर चौबीस में से माइनस पाँच करेंगे तो कितना चला जाएगा, उन्नीस, तो चला जाएगा उन्नीस में। उन्नीस में फिर सात प्लस करेंगे तो छब्बीस, तो छब्बीस तो था नहीं, छब्बीस में से मैंने बोला था कि चौबीस को माइनस कर देंगे क्योंकि छब्बीस कंडक्टर तो है नहीं, तो कहाँ जाएगा, दो पे, ठीक है। तो कहाँ था मैं, उन्नीस, हाँ उन्नीस प्लस सात तो छब्बीस, यानी दो पे जाएगा ये उन्नीस वाला दो पे। तो दो किधर है हमारा, इधर है इस साइड, ठीक है। तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, यहाँ ये आ रहा है, देखो उन्नीस लिखा हुआ है यहाँ पे, तो ये दो आ रहा है इसमें, दो पे आ रहा है, ठीक है, ये इधर दो पे। फिर दो से कहाँ जाएगा, छब्बीस में से पाँच माइनस करेंगे तो इक्कीस में, तो ये दो वाला जाएगा इक्कीस में, इसको ऐसे शो करेंगे, ठीक है, इक्कीस में। तो इक्कीस हमारा इधर है तो ये ऐसा आ रहा है, देखो दो इधर, यहाँ दो लिखा हुआ है, ठीक है, तो दो से आ रहा है इक्कीस में। फिर इक्कीस से कहाँ जाएगा, इक्कीस में फिर सात प्लस करेंगे तो कितना हो जाता है, इक्कीस में सात प्लस करेंगे तो अट्ठाईस, अट्ठाईस यानी अट्ठाईस तो है नहीं हमारे पास, चौबीस ही कंडक्टर है, तो अट्ठाईस में चौबीस माइनस करेंगे तो चार, तो ये कहाँ जाएगा आपका, चार में जाएगा, ठीक है। ये आपका ये जा रहा है चार में, चार इस साइड है तो यहाँ लिखा हुआ है, ये जो चार कंडक्टर है, चौथा कंडक्टर देखो उसमें इक्कीस में ऐसा बना रखा है, देखो यहाँ, तो ये चार में है, ठीक है। तो चार से फिर कहाँ जाएगा, तेईस में, ठीक है, चार से कहाँ जा रहा है, तेईस में।
ठीक है, तो ये देखो चार यहाँ दिखाया चार से तेईस में, और तेईस से कहाँ जा रहा है, छः में, तो ये आएगा आपका छः में इधर, ये छः कंडक्टर है, ठीक है, और छः कहाँ मिलेगा, एक में, ठीक है। तो ये टेबल तब तक बनानी जब तक वो एक में ना आ जाए, ठीक है। मैंने आपको शायद चार तक ही दिखाया, उसमें फिर एक स्टेप और आ गया होगा तो एक तक आएगा, ठीक है। अभी मैं समझा दूंगा बैक जाके। तो इस तरीके से क्या हो गया, एक पूरी डायग्राम बन गया आपका, ठीक है। थोड़ा आपको इसमें कन्फ्यूजन हो रहा होगा, मगर जब आप इसको कॉपी में बनाएंगे तो ईजिली बन जाएगा, ठीक है। तो इसमें जो ऊपर की साइड है ये वाला हिस्सा, ये आपका बैक पिच हो गया, ये जो नीचे वाला सिरा हो गया आपका, ये फ्रंट पिच हो गया, ठीक है। तो ये बीच में स्लॉट हो गया। अब क्या है, जो आपको इसमें N pole S pole N pole S pole भी दिख रहा होगा, ठीक है। तो मैं इस डायग्राम जो मैंने डायग्राम बनाया उसको मिटा देता हूँ, ठीक है। इसमें क्या है, अब, अब हमारे पास टोटल चौबीस कंडक्टर हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इन चौबीस कंडक्टर को छः छः उसमें डिवाइड कर देंगे, ठीक है। हमने बोला था ना दो कंडक्टर, दो पोलों के बीच पोल बीच कितनी आई थी, छः, यानी दो पोलों के बीच छः का डिस्टेंस होगा, तो एन और एन के बीच में छः, वैसे एस और एस के बीच में छः, ठीक है। या ऐसे बोल सकते हैं छः, छः कंडक्टर को मिला के एक पोल बनेगा आपका, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच छः, इन छः कंडक्टर में हमने बना दिया एन पोल। वैसे ही आगे के छः कंडक्टर में हमने बना दिया एस पोल, फिर आगे के छः कंडक्टर में हमने बना दिया एन पोल, फिर आगे के छः कंडक्टर में हमने बना दिया एस पोल, ठीक है। अब क्या है, जो एन पोल है उनमें करंट की डायरेक्शन सेम रखेंगे, तो इनमें हमने नीचे की तरफ रख दी, और जो एस पोल है उनमें ऊपर की तरफ, ठीक है, इनमें नीचे की तरफ है सब में, इनमें ऊपर की तरफ है, फिर इनमें नीचे की तरफ है, फिर इनमें ऊपर की तरफ है, ठीक है। इस तरीके से क्या है, हम इसमें पोल जनरेट कर देंगे। अब बात आती है ब्रश के लगाने की, ठीक है। तो ब्रश कैसे कनेक्ट होंगे, तो जब हम देखेंगे कि इन जो करंट के डायरेक्शन को हम चेक करेंगे इधर नीचे, ठीक है, तो देख रहा है इस वाले कंडक्टर और ये वाला कंडक्टर, जो इन दोनों में करंट की डायरेक्शन नीचे की तरफ है, तो ये पॉजिटिव ब्रश वहाँ पे जोड़ देंगे। जहाँ पे करंट की डायरेक्शन ऊपर की तरफ है तो वहाँ पे नेगेटिव आ जाएगा। फिर जहाँ पे करंट की डायरेक्शन दोनों की नीचे की तरफ है वहाँ पे पॉजिटिव ब्रश आ जाएगा। फिर जहाँ पे ऊपर की तरफ है वहाँ पे नेगेटिव ब्रश आ जाएगा। वैसे इनमें भी करंट की डायरेक्शन होगी, मगर इनमें एक ऊपर होगी फिर एक नीचे होगी, ऐसा कुछ होगा, ठीक है। तो मतलब इनमें अलग होगी, मगर जहाँ पे हम देखेंगे या तो दोनों नीचे हों या दोनों ऊपर हैं। नीचे हैं तो प्लस, ठीक है, और दोनों ऊपर हैं तो माइनस। तो इस तरीके से चार ब्रश कनेक्ट हो गए हमारे, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, जो पॉजिटिव ब्रश हैं दोनों उनको शॉर्ट करके एक टर्मिनल निकाल देंगे, और जो दोनों नेगेटिव ब्रश हैं उनको शॉर्ट करके एक टर्मिनल निकाल टर्मिनल निकाल देंगे। इस तरीके से हमारा पॉजिटिव और नेगेटिव बन जाएगा, ठीक है। इसके बाद आता है इसमें एक आपका रिंग मेथड भी होता है, ठीक है। तो रिंग मेथड में कुछ नहीं है, जो आप डायग्राम ऊपर बनाया है तो उसमें हम जो कॉइल है, जैसे पहली कॉइल पहला वो कहाँ गया, आठ में, ठीक है। तो हमने यहाँ दिखाया था आपको, पहला जो जा रहा था वो कहाँ जा रहा था, आठ वाले में जा रहा था, ठीक है। फिर आठ वाला कहाँ आ रहा था, तीन में, आठ वाला तीन में, ठीक है। तो वैसे आठ वाला तीन में बना दिया। फिर तीन वाला कहाँ जा रहा था, तीन वाला जा रहा था आपका दस में, तीन वाला दस में, तो वैसे यहाँ तीन वाला दस में, ठीक है। तो मतलब इसमें ऐसे जैसे ऊपर हमने डायग्राम बनाया उसी को एक ऐसे में बना दिया हमने, ठीक है, कॉइल की फॉर्म में। तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, parallel path भी काउंट कर सकते हैं, ठीक है, और इनमें करंट की डायरेक्शन देख सकते हैं। तो आपको दिख रहा होगा जो पॉजिटिव ब्रश और नेगेटिव ब्रश है, एक मिनट, तो ये आपको दिख रहा होगा पॉजिटिव ब्रश और नेगेटिव ब्रश, एक मिनट, ठीक है। तो ये पॉजिटिव ब्रश और ये नेगेटिव ब्रश, तो जो हमने करंट की डायरेक्शन जो ऊपर बनाई है उसी के हिसाब से यहाँ नीचे ही बना दोगे आप, ठीक है। तो यहाँ दिख रहा होगा आपको ये नेगेटिव ब्रश है, ठीक है, यहाँ से करंट आपकी जा रही है ऐसे, ठीक है, और यहाँ से ऊपर की तरफ जा रही है। तो यानी मतलब ये सारे आपस में सीरीज में, ठीक है, एक से लेके पाँच बारह तक ये आपस में सीरीज में है, ठीक है। वैसे ही आपस में सीरीज में कनेक्ट करके, क्योंकि इनमें करंट सेम है, फिर इनमें भी सीरीज में सेम करंट है, इनमें भी सेम करंट है, ठीक है। अब इसमें parallel path, हमें पता है कि जो lap winding होती है उसमें parallel path कितने होते हैं, जितने पोल होते हैं, यानी पोल अगर चार हैं तो parallel path भी कितने हो जाएंगे, चार हो जाएंगे।
ठीक है, तो चार पोल है तो चार parallel path, तो चार parallel path आपको दिख रहे होंगे यहाँ पे, एक दो तीन चार, ठीक है, तो चार parallel path. इसको मैं अभी दूसरे उसमें आपको ढंग से समझा दूंगा अभी। ठीक है, तो ये जो है रिंग मेथड, रिंग मेथड वो ज़्यादातर हम यूज़ करते हैं ब्रशों की पोजीशन को निकालने के लिए। ठीक है, तो ब्रशों की पोजीशन कैसे निकालते हैं, जहाँ पे करंट की डायरेक्शन ऊपर की तरफ हो वहाँ पे नेगेटिव, और जहाँ पे करंट की डायरेक्शन नीचे की तरफ हो वहाँ पे पॉजिटिव ब्रश जुड़ जाएगा आपका। ठीक है, ये मैंने आपको ऊपर इस वाले डायग्राम में भी समझा दिया था। तो अब हम इसका नम parallel path को देखते हैं कि नंबर ऑफ parallel path को कैसे निकालते हैं। वैसे इससे भी हमें यहाँ पे समझ में आ रहा है कि एक दो तीन चार parallel path बनेंगे आपके। ठीक है, बाकी एक दो तीन चार पाँच छः, छः कॉइलें आपकी सीरीज में जुड़े होंगे। वैसे ये छः कॉइल आपकी सीरीज में, ये छः सीरीज में, ये छः सीरीज में, और ये आपस में क्या होंगे, ये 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 पैरेलल में होंगे। ठीक है, इसको हम एक दूसरे डायग्राम से समझते हैं। अब हम देखते हैं कि ये जो हमने winding करी है वो आपस में कैसे कनेक्टेड होती हैं। ठीक है, जो हमने अभी कॉइल डायग्राम बनाया पूरा एक, वो आपस में कैसे कनेक्टेड कनेक्टेड होती हैं। ठीक है, टोटल इसमें आपके चौबीस कंडक्टर होंगे। ठीक है, चौबीस होंगे ना, तो छः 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 सिक्स फोर जो ट्वेंटी फोर हो गए। ठीक है, गिन लेना इसमें एक दो तीन चार, एक मिनट, एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः ऊपर हैं, फिर छः ये हैं, फिर छः, टोटल चौबीस कंडक्टर हैं। तो जैसे मैंने डायग्राम में दिखाया था कि पहला पहला जो जाएगा वो कहाँ जाएगा, आठ में, तो आठ में गया, तो पहला वाला एट से कनेक्ट हो गया। ठीक है, आठवें कंडक्टर से कनेक्ट हो गया। फिर आठवां जाएगा कहाँ, तीन में, तो आठवां तीन में कनेक्ट हो गया। फिर तीन जाएगा दस में, दस में फिर दस वाला जाएगा पाँच में, पाँच वाला जाएगा बारह में। तो ये आपके आगे एक, ये सब आपकी सीरीज में कनेक्ट होंगे, सब में सेम करंट होंगी। ठीक है, फिर आगे जो था, फिर ये छः आपस में सीरीज में कनेक्ट होंगे, फिर छः, फिर छः। ठीक है, अब हम इसमें देखते हैं कि मैंने इनको जो एक है, अट्ठारह है, तेरह है, छः, इनको पॉजिटिव क्यों कनेक्ट किया है। ठीक है, ये बारह सात चौबीस उन्नीस, इनको नेगेटिव में क्यों कनेक्ट किया है। ठीक है, तो अभी हम देखते हैं रिंग डायग्राम। तो हमने किस किस को शॉर्ट कर रखा है, सबसे पहले हम देखते हैं। हमने कर रखा है एक एक को और एक छः को, यहाँ से ऐसे और ऐसे, इसको ब्रश पॉजिटिव से कनेक्ट कर रखा है। ठीक है, और एक हमने कर रखा है किस किस को, अट्ठारह और तेरह को, इसमें एक पॉजिटिव ब्रश कनेक्ट हो रखा है हुआ। ठीक है, तो अब हम वहाँ पीछे देखते हैं जो हमने इससे पहले वाला डायग्राम देखा था। तो जैसा आपको दिख रहा होगा कि एक और छः ये आपका पॉजिटिव ब्रश से कनेक्ट है, एक और छः पॉजिटिव से कनेक्ट है, ठीक है। और एक कौन सा पॉजिटिव से कनेक्ट है, ये अट्ठारह और तेरह, ठीक है, ये आपका पॉजिटिव से कनेक्ट है। फिर नौ और बारह आपका नेगेटिव से कनेक्ट है और उन्नीस और चौबीस आपका नेगेटिव से कनेक्ट है, ठीक है। तो सेम टू सेम हमने वहाँ भी ऐसे कनेक्ट कर रखे हैं। तो ठीक है, एक और एक छः पॉजिटिव से कनेक्ट है और एक अट्ठारह और तेरह पॉजिटिव से कनेक्ट है। फिर इसको आपस में शॉर्ट करके एक पॉजिटिव टर्मिनल निकाल दिया। वैसे भी बारह और सात ये नेगेटिव से कनेक्ट है क्योंकि इनमें करंट की डायरेक्शन क्या थी, ऊपर की तरफ थी दोनों में, ठीक है। सेम इस इन दोनों में भी चौबीस और उन्नीस, ठीक है, तो इनमें भी नेगेटिव, इन दोनों को शॉर्ट करके एक नेगेटिव टर्मिनल निकाल दिया बाहर, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है इन सब में, इस वाले में सब में अलग अलग करंट हो गया आपके, ठीक है, मगर ये सब आपस में पैरेलल में है तो वोल्टेज सेम होगी, वोल्टेज सेम, करंट डिफरेंट, ठीक है। तो करंट इसमें अलग है तो इसलिए हम इसे हाई करंट के लिए यूज़ करते हैं। जो lap winding होती है तो हाई करंट के लिए यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि parallel path है तो अलग अलग करंट होगी सब में, तो हम क्या कर सकते हैं, नंबर ऑफ parallel path को बढ़ा के करंट को बढ़ा सकते हैं, मगर वोल्टेज क्या होगी, सेम होगी। तो वोल्टेज सेम होगी मगर करंट हम बढ़ा सकते हैं, तो इसलिए इसे हाई करंट के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसमें टोटल कितने parallel path दिख रहे हैं आपको, एक दो तीन चार, तो पोल भी यहाँ पे चार हैं, तो नंबर ऑफ parallel path भी आपके चार हैं, ठीक है। तो इन कॉइलों को इस तरीके से जोड़ा जाता है कि ये आपस में पैरेलल में हो जाए, ठीक है। तो आई होप आपको ये थोड़ा बहुत समझ में आया होगा, ठीक, ठीक है, क्योंकि ये मोबाइल में ये जो ये डायग्राम है इसको बनाना बहुत टफ सा पड़ जाता है, ठीक है। तो मैंने इसको डायग्राम के थ्रू थोड़ा बहुत समझाया है, तो आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में ना आया, कुछ क्वेरी हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। इसके बाद मैं आपको वेव winding का डायग्राम बना के दिखाऊंगा, ठीक है। तो थैंक यू।